Hello students, welcome to my YouTube channel Chemistry Buzz. Myself Ashish Bhaskar, senior chemistry faculty of Chati Group Institution. बच्चों हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। नेक्स्ट आपका ये जो लेक्चर होगा, ये बच्चों आपका इसमें जो हेडिंग होगा that is the heating effect of oxy acids of sulphur. बच्चों इसके पहले हम लोगों ने क्लोरीन हो गया, राइट, एंड नाइट्रोजन हो गया, ठीक है। तो इनके oxyacids के बारे में हम लोगों ने काफ़ी स्टडी की है और एज वेल एज बच्चों फास्फोरस के बारे में भी हम लोगों ने स्टडी कर रखी है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों, आपके पी ब्लॉक से sulphur, chlorine, phosphorus and nitrogen, इनके बच्चे oxyacids पे काफ़ी बार क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे गए हैं। तो अपन ने बच्चों यहाँ पे क्लोरीन का प्रीवियस लेक्चर आप देख सकते हो बच्चों, नाइट्रोजन का और फास्फोरस का हम लोगों ने क्लियर किया है। तो आज बच्चों हम लोग स्टार्ट करेंगे सल्फर का। तो सल्फर के बच्चों जो आपके oxyacids होते हैं, ठीक है, तो उनके oxyacids की बच्चों हीटिंग, तो स्पेसिफाइड बच्चों में कर दूं कि आपके सल्फर के oxyacids बच्चों यहाँ पे आपके ये जो दो मैंने लिखे हैं, एक सल्फ्यूरिक एसिड है एच टू एस ओ फोर और एक बच्चों आपका सल्फ्यूरस। मतलब बच्चों एक एसिड से अगर आप एक ऑक्सीजन को बाहर निकालते हो, देख सकते हो बच्चों आप ये जो एच टू एस ओ फोर है दिस इज एक एसिड, अगर इस एक एसिड से बच्चों आप वन ऑक्सीजन बाहर निकालोगे तो बच्चों मिलेगा आपको अस एसिड, ठीक है। तो बच्चों एच टू एस ओ फोर को हम लोग बोलते हैं सल्फ्यूरिक, लास्ट में आपका एक आएगा बच्चों सफिक्स में, और एच टू एस ओ थ्री जब बच्चों इसका नाम लिखते हैं तो बेटा इसका नाम आता है सल्फ्यूरस, मतलब लास्ट में आपका अस आपका सफिक्स ऐड किया जाएगा। क्लियर है? ओके। अब नेक्स्ट पॉइंट, अब बच्चों कहीं ना कहीं जब ऑक्सीजन भी आपका रिलीज हो रहा है, जब बेटा एच टू एस ओ फोर से H two S O four, H two S O three में बच्चों जब कन्वर्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं आपका बेटा एक ऑक्सीजन कम हो रहा है, तो oxidation नंबर भी आपका डिक्रीज करता है। अब चलते हैं बच्चों हम लोग अपने बेसिक पॉइंट पे कि बच्चों heating effect क्या होगा जब बच्चों हम एच टू एस ओ फोर को एक एसिड को अस एसिड को जब हम हीट करेंगे तो बच्चों यहाँ पे क्या इफेक्ट होगा और क्या आंसर आपका बनेगा। तो बच्चों इजी मेथड मैं आपको बता रहा हूँ, हमेशा इस मेथड को आपको ध्यान देना है। इजी मेथड क्या है बच्चों, सबसे पहले अपन को कंडेंसेशन करना है और सेकंड बच्चों आपको करना है डिहाइड्रेशन। तो सबसे पहले क्या करना है बच्चों, कंडेंसेशन। हम बेटा बात कर रहे हैं इन केस ऑफ सल्फर, तो सबसे पहले बच्चों कंडेंसेशन कर दो, फिर देन बच्चों आप डिहाइड्रेशन कर दो। डिहाइड्रेशन का मतलब बच्चों क्या है, रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स, और हाइड्रेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे सबसे पहले एग्जांपल लिया मैंने बच्चों एच टू एस ओ फोर का। तो एच टू एस ओ फोर के अंदर बच्चों सल्फर का जो oxidation नंबर होता है वो प्लस सिक्स होता है, अपन निकाल भी सकते हैं। जैसे बच्चों एस ओ फोर क्या होगा, ये माइनस टू में आएगा, और यहाँ बच्चों फोर इंटू माइनस टू आपका कितना माइनस एट हो जाएगा, बेटा इधर जाएगा तो प्लस एट इक्वल के, तो प्लस एट माइनस टू मतलब प्लस सिक्स, ठीक है। वैसे भी सल्फर का बच्चों जो ये जो आपका एलिमेंट है ये बच्चों आपके ऑक्सीजन फैमिली से बिलोंग करता है, तो डेफिनेटली बच्चों सल्फर का जो आपका oxidation नंबर है वो आपका प्लस सिक्स से अधिक नहीं जा सकता है, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट देखेंगे बच्चों, तो सबसे पहले बच्चों मैं यहाँ पे कंडेंसेशन करा लिया है। तो देखो बच्चों क्या हुआ है, आपका टू का मैंने मल्टीप्लाई किया है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पे क्या होगा, H four H two O eight हो जाएगा। क्या बात क्लियर है? ओके, तो फर्स्ट बेटा प्रोसेस हो गया। Now comes to the second. तो सेकंड है बच्चों आपका डिहाइड्रेशन। तो डिहाइड्रेशन का मतलब क्या बच्चों, वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ से आप रिलीज कर दो, वन बेटा वन मोल्स, राइट। तो देखो बच्चों यहाँ से क्या होगा, बेटा फोर हाइड्रोजन है तो बेटा दो हाइड्रोजन बेटा यहाँ से बाहर निकल जाएंगे, दो बेटा हाइड्रोजन बचेंगे बच्चों यहाँ पे, यहाँ पे आपका एच टू बचेगा और बच्चों एच टू बचेगा, सल्फर में कोई चेंज होगा नहीं, और ऑक्सीजन बच्चों सिर्फ एक ही रिलीज होगा तो बन जाएगा आपको H two H two O seven. तो बच्चों मिला यहाँ पे H two H two O seven, इसका बच्चों नाम होता है डाई सल्फ्यूरिक एसिड। क्या होगा, this is called di sulphuric acid. वैसे बच्चों आपके जो एक एसिड से जब बच्चों हम वाटर मॉलिक्यूल्स को बाहर निकालते हैं because of heating process, तो बच्चों यहाँ पे आपका पायरो वर्ड बच्चों ऐड होता है। पायरो बेटा क्यों हम यूज करते हैं, बिकॉज वाटर मॉलिक्यूल जब बाहर निकल जाता है ना तो बच्चों हम लोग बेटा पायरो वर्ड यूज करते हैं। तो पायरो सल्फ्यूरिक एसिड बेटा बोल सकते हैं और डाई सल्फ्यूरिक एसिड के नाम से अपन इसे कॉल कर सकते हैं। और बेटा इसका जो स्ट्रक्चर देख सकते हो बेटा, यहाँ पे आपका एक सल्फर, एक सल्फर बच्चों यहाँ पे बेटा आप ऑक्स-, आपको बेटा सल्फर की जो बैलेंसी है बच्चों वो सिक्स होती है, तो बेटा one two three four five and six, दो बेटा डबल बॉन्ड ओ से अटैच हो जाएंगे। अब देखो बेटा यहाँ पे दो हाइड्रोजन थे तो आपका इजी बेटा शॉर्ट ट्रिक क्या बनेगा कि भाई दो हाइड्रोजन दो ओ एच बच्चे बनेंगे और इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन बच्चों करा दो आप, ओ एच ओ एच बच्चों आपने इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करा दिया, दो ओ एच आपके ज्वाइन हो गए। अभी बच्चों कितने बचे यहाँ पे बेटा ऑक्सीजन, तो कहीं ना कहीं इसको बेटा फाइव ऑक्सीजन बचेंगे। तो बेटा कहीं ना कहीं आपको सिंगल ऑक्सीजन है बच्चों आपके सल्फर से डबल वन दो से अटैच होगा। देख सकते हो बच्चों आपके इलेक्ट्रॉन्स को बेटा यहाँ पे शेयर करेगा, तो बेटा इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब बेटा फोर आपके ऑक्सीजन एटम इक्वल आपके शेयर हो जाएंगे। अभी एक ऑक्सीजन बचेगा तो बच्चों वो आपका इन बिटवीन आएगा। तो बच्चों आपका जो H two H two O seven है, है ना, जो आपका डाई सल्फ्यूरिक एसिड है, इसके पास बच्चों एक आपका एस ओ एस बॉन्ड होता है। क्लियर है? ये भी क्वेश्चन आपका, आ, आपका जो स्टेट लेवल का इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन है उसके अंदर भी डिस्कस कर सकते हैं। नेक्स्ट बच्चों आते हैं हम लोग H two S O three. यहाँ देखो बच्चों इसका नाम होगा आपका सल्फ्यूरस, सल्फ्यूरस बेटा आपके सफिक्स में क्या आएगा बच्चों, अस एसिड आएगा, it is a sulphurous acid. तो देखो बच्चों यहाँ पे सबसे पहले बच्चों क्या है कंडेंसेशन, तो सबसे पहले बच्चों कंडेंसेशन मैंने करा दिया बेटा, टू बेटा ट्वाइस कर दिया मैंने, तो H four H two O six बेटा यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा। Now comes to second process, dehydration करा देते हैं बच्चों। तो देखो बच्चों यहाँ पे फोर हाइड्रोजन है बेटा, दो हाइड्रोजन यहाँ से बाहर जाएंगे तो एच टू मिलेगा आपको। अब बच्चों सल्फर में कोई चेंज हो नहीं रहा है, वाटर मॉलिक्यूल्स में सल्फर तो होता ही नहीं है, तो बच्चों एच टू रहेगा। ऑक्सीजन चेक करो बच्चों, यहाँ पे ऑक्सीजन सिक्स है, यहाँ पे बेटा कितना एक ऑक्सीजन बाहर जाएगा तो मिलेगा बेटा ओ फाइव। तो H two H two O five का बेटा यहाँ पे फॉर्मेशन होगा। अब H two H two O five को बच्चों हम लोग क्या बोलेंगे, it is a pyro sulphurous acid. भाई सल्फ्यूरस एसिड जब बनाए ना, वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों रिमूव हुआ हीटिंग प्रोसेस के द्वारा, तो कहीं ना कहीं बेटा इसका नाम होगा पायरो सल्फ्यूरस एसिड। और फर्स्ट का नाम होगा बेटो आपका सल्फ्यूरिक एसिड था, यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों बाहर गया है आपके बेटा कंडेंसेशन प्रोसेस के, कंडेंसेशन प्रोसेस हुआ है और आपका डिहाइड्रेशन हुआ है, तो बच्चों यहाँ पे नाम बनेगा इसका डाई सल्फ्यूरिक एसिड।
तो बच्चों आपका जो एच टू एस ओ थ्री है, यहाँ से बच्चों इसका नाम ले सकते हैं बच्चों, यहाँ पे H two H two H two O five का H two H two O five का बच्चों सल्फ्यूरस, सल्फ्यूरस एसिड, लेकिन बेटा क्या पायरोसल्फ्यूरस या फिर आपका डाई सल्फ्यूरस एसिड भी हम बोल सकते हैं। तो बेटा इसका देख लो आप स्ट्रक्चर, बेटा दो हाइड्रोजन है तो बेटा कहीं ना कहीं दो एच बनेंगे, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, एक ओ एच इधर पे एक ओ एच इधर बेटा आप डिस्ट्रीब्यूट कर दो। अब देखो बच्चों यहाँ देखो बच्चों सल्फर की वैलेंसी कितनी सिक्स होती है, ठीक है, ओ एच बच्चों आपके सिंगल बॉन्ड से अटैच होगा। अब बेटा इसके पास कितने ऑक्सीजन बचे हैं बच्चों, थ्री ऑक्सीजन, थ्री का मतलब बेटा वन ऑक्सीजन इधर वन ऑक्सीजन इधर, डबल बॉन्ड ओ से बेटा, बेटा आपका अटैच हो जाएगा। अभी एक ऑक्सीजन, अब बेटा यहाँ पे आपका एक ऑक्सीजन बचा हुआ है, अब वो ऑक्सीजन बच्चों क्या होगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ बच्चा आप इधर अटैच कर सकते हो चाहे आप इधर अटैच कर सकते हो, बाकी बच्चों इस जगह आपको मिलेगा लोन पेयर। तो this is a basic structure for the H two H two O five, जिसको बच्चों हम लोग बोलते हैं डाई सल्फ्यूरस एसिड या हम बोलते हैं पायरोसल्फ्यूरस एसिड। क्लियर है बच्चों कॉन्सेप्ट ये? ओके, कभी क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। स्टूडेंट्स नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करेंगे यहाँ पे summary of heating effect of oxy acids. जितने बच्चों हम लोग ने ऑक्सी एसिड्स पढ़े हैं बच्चों, चाहे आपका नाइट्रोजन का हो, ठीक है, चाहे बच्चों आपका क्लोरीन का हो ना, चाहे सल्फर का हो, तो कहीं ना कहीं बच्चों यहाँ पे जो oxyacids आपके डिस्कस हुए हैं उन oxyacids को बच्चों मैं समराइज़ करूँगा। तो देखेंगे यहाँ पे आ, एक बार में आपको किस तरीके से मैं एक बेसिकली आपको रिवीजन पे फोकस कर रहा हूँ। तो देखो बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट बच्चों यहाँ पे आपको दे रखा है H two C O three, clear है। अब H two C O three को बच्चों हम लोग it is a carbonic acid है ना, इसको बेटा ये एक एसिड है। एक एसिड बच्चों क्यों, बिकॉज बच्चों कार्बन की बच्चों मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों कितनी होती है, फोर, मतलब बच्चों एक एसिड है। तो इसका मतलब बच्चों जितने भी एक एसिड होते हैं जनरली वो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर को ही शो करते हैं। क्लियर है बच्चों। और यहाँ देखो बच्चों आप अगर C O three minus two बेटा डिसोशिएट भी करोगे तो वहाँ से बच्चों ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे तो एक्स प्लस बेटा ऑक्सीजन के लिए कितना होगा, थ्री इंटू माइनस टू बेटा कार्बन बेटा ऑक्सीजन कितना होता है, माइनस टू होता है ना ऑक्साइड की फॉर्म में, तो यहाँ से आपका माइनस सिक्स इक्वल टू आपका चार्ज जितने बच्चों तो माइनस टू आपका इधर आ जाएगा। तो बेटा प्लस सिक्स इधर करेंगे तो आपका माइनस सिक्स बच्चों इधर करेंगे तो plus six plus six minus two मतलब plus four is the answer. तो जब बच्चों इसको हीट करेंगे तो अपन बच्चों एक हिंट को याद रखेंगे। हम एक बेसिकली मैं आपको ऐसा क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बच्चों ये आ, हम लोगों को कम टाइम में आ, जल्दी आंसर चाहिए। तो क्या कर रहे हैं बच्चों, हिंट लिखा है मैंने वैसे ही, डिहाइड्रेट करो, मतलब रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स। आपको वाटर मॉलिक्यूल्स रिमूव करना है जब आपका गिवन oxyacids का बच्चों ऑक्सीडेशन नंबर मैक्सिमम हो, मतलब ग्रुप नंबर, ग्रुप नंबर के इक्वल हो, और एज वेल एज बच्चों वो एक एसिड हो।
तो उस केस में हमेशा बच्चों आप फॉलो करो क्या है, डिहाइड्रेट करो, आपको डिहाइड्रेशन करा देना है, आंसर आपका बन जाएगा। लेकिन याद रखना बच्चों, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, अस एसिड की बात नहीं कर रहे हैं, एक एसिड की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले बच्चों यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल्स अपन बाहर निकालेंगे, डिहाइड्रेशन कराएंगे, तो बच्चों दो हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन यहाँ से, तो बच्चों आपका एच टू ओ बाहर, क्या बच्चा बच्चों, एक कार्बन दो ऑक्सीजन, तो सी ओ टू का फॉर्मेशन। क्या मेरी बात समझ में आई बच्चों, क्लियर है? अब बच्चों यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हो, वेरीफाई भी कर सकते हो कि यहाँ बच्चों कार्बन का oxidation नंबर कितना आएगा, डेफिनेटली प्लस फोर, मतलब हमारा आंसर सही है। बात समझ में आई बच्चों? अब देखो नेक्स्ट देखो बच्चों, H two S O four आपका ये सल्फ्यूरिक एसिड है बेटा, इसका oxidation नंबर प्लस सिक्स आता है, अपन बच्चों निकाल सकते हैं बेटा, इसको हम डिसोशिएट कर देंगे बेटा S O four minus two के अंदर, तो बच्चों सल्फर के लिए क्या हुआ, X plus four into minus two equal to minus two, तो बच्चों माइनस एट उधर जाएगा तो plus eight, plus eight minus two मतलब plus six is the answer. और सल्फर की बच्चों बात करते हैं, ऑक्सीजन फैमिली से बिलोंग करता है, जहां बच्चों इसका मैक्सिमम आपका जो ग्रुप नंबर है वो प्लस सिक्स ही होता है, तो मैक्सिमम oxidation नंबर बच्चों कितना होगा, प्लस सिक्स। डेफिनेटली बच्चों आपका एक एसिड है, ठीक, हालांकि आपको पता है लेकिन मैं आपको वेरीफाइड करके बता रहा हूँ बार बार, क्योंकि आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। तो एच टू फोर बच्चों हीट करेंगे, डिहाइड्रेशन कराना है बच्चों अपन, क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पे मैक्सिमम oxidation नंबर को होल्ड करने वाला एक कंपाउंड है। तो बच्चों पहले वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर गया, देखो दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन बच्चों बाहर, एक सल्फर बचा, तीन ऑक्सीजन, तो एसओ थ्री का फॉर्मेशन। आप चेक करो बच्चों यहाँ पे सल्फर का oxidation नंबर कितना होगा, तो x प्लस थ्री बेटा ऑक्सीजन की बात करेंगे तो three into minus two, minus six बेटा हो जाएगा तो प्लस सिक्स, डेफिनेटली क्या आंसर क्लियर है? यस। अब बच्चों एसओ थ्री को लेके एक क्वेश्चन बच्चों आपके जेई मेंस और एडवांस के अंदर डिस्कस भी किया जाता है इस तरीके से। एसओ थ्री को बच्चों अगर मैं हीट करता हूँ 800 डिग्री सेल्सियस पे, तो बच्चों क्या फॉर्म होता है, एसओ टू का फॉर्मेशन, और बच्चों half moles of oxygen gas बच्चों यहाँ से आपकी इवॉल्व हो गई। क्लियर है? नेक्स्ट देखो बच्चों एच फोर पे आते हैं बच्चों, तो एच फोर बच्चों आपको पहले पता चलना चाहिए कि यहाँ बेटा इसका oxidation नंबर कितना है बेटा सेंट्रल एलिमेंट क्लोरीन का, तो बच्चों आपका प्लस सेवन। कैसे बच्चों निकालना है, डिसोशिएट बेटा इसको आयोनाइज कर दो, तो C L O four minus one में जाएगा बच्चों। क्लोरीन का मान लो आप एक्स, ऑक्सीजन कितना होगा फोर इंटू माइनस टू, तो आप माइनस एट बच्चों इसको इधर इक्वल के इधर शिफ्ट करेंगे तो plus eight plus eight minus one मतलब प्लस सेवन is the answer. तो बच्चों हेलोजन फैमिली की जब बच्चों बात करते हैं तो आपका ग्रुप नंबर, ग्रुप नंबर बच्चों रिप्रेजेंट करता है प्लस सेवन, तो यही बच्चों आपके मैक्सिमम oxidation नंबर है किसका, क्लोरीन का, तो डेफिनेटली इट इज एक एसिड। बात मेरी समझ में आई क्या? अब बच्चों मैक्सिमम oxidation नंबर को होल्ड कर रहा है, एक एसिड आपका रिप्रेजेंट हो रहा है, तो मतलब बच्चों आपका शॉर्ट ट्रिक फॉलो होगा, डिहाइड्रेशन करा दो, तो वाटर मॉलिक्यूल्स पहले रिलीज करो। लेकिन बच्चों एच फोर के अंदर तो बच्चों एक ही हाइड्रोजन होता है, इसलिए बेटा हम पे जब वाटर मॉलिक्यूल्स रिलीज करेंगे तो बच्चों यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, इसलिए बच्चों यहाँ पे हम टू का मल्टीप्लाई करेंगे कॉफिशिएंट का। मेरी बात समझ में आई क्या? तो बच्चों देखो दो हाइड्रोजन बाहर चले गए, मतलब बच्चों आप इसको ऐसे समझ लो H two C L two O eight, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? H two C L two O eight बोल सकते हैं। अब बच्चों ऐसे वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर जाएगा, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन बाहर चला जाएगा, क्या बच्चों बचेगा, दो क्लोरीन और आपका सेवन ऑक्सीजन, तो C L two O seven का फॉर्मेशन।
अब C L two O seven के अंदर बच्चों ऑक्सीडेशन नंबर आप निकालोगे तो ऑक्सीजन के लिए बच्चों कितना होगा, सेवन इंटू माइनस टू मतलब माइनस फोर्टीन। बेटा माइनस फोर्टीन को अपन बेटा इक्वल के इधर से plus fourteen, plus fourteen divide by two मतलब plus seven is the answer. क्या क्लियर है? तो इस तरीके से बच्चों जब भी आपका मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर होगा तो उस केस में हम oxyacids के लिए इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करेंगे यहाँ पे <clears throat> फोर्थ बच्चों हमारे पास oxyacids है एच एन ओ थ्री। तो एच एन ओ थ्री की बच्चों जब हम बात करेंगे तो यहाँ बच्चों सबसे पहले निकालेंगे नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर। तो बच्चों को आप डिसोशिएट कर दो, तो जब बच्चों आप इसे डिसोशिएट करोगे तो यहाँ से बच्चों मिलेगा आपको, यहाँ से आपको मिलेगा N O three minus one मिलेगा। बच्चों ऑक्सीजन की जब बात करेंगे तो बच्चों यहाँ माइनस सिक्स होगा, तो लिख सकते हैं बच्चों X plus minus six is equal to minus one, तो एक्स इज इक्वल टू बच्चों प्लस सिक्स माइनस वन मतलब plus five is the answer. तो बच्चों यहाँ पे नाइट्रोजन का जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन हमारा है वो कितना आ रहा है, प्लस फाइव आ रहा है। इसका मतलब बच्चों आपका नाइट्रोजन का जो ग्रुप नंबर होता है वो जो प्लस फाइव को रिप्रेजेंट करता है, हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर आ रहा है। तो डेफिनेटली बच्चों आपका एक एसिड होगा ये, ये तो आपका प्रूफ हो चुका एक एसिड है। जब एक एसिड है तो हीट करेंगे तो बच्चों आपका जो इजी ट्रिक है वो क्या है, डिहाइड्रेशन करा दो, वाटर मॉलिक्यूल्स को बाहर निकाल दो। तो बच्चों मैंने वाटर मॉलिक्यूल्स को आधे को आसानी से बाहर निकाल दिया है। अब बच्चों देखो जब वाटर मॉलिक्यूल्स मैंने बाहर निकाला है तो बच्चों कहीं ना कहीं हाइड्रोजन आपके दो बाहर निकले, लेकिन बेटा हमारे पास एच एन ओ थ्री के अंदर एक ही हाइड्रोजन था, तो इसलिए बच्चों यहाँ पे मैंने टू का मल्टीप्लाई कर दिया इजी मेथड से। तो बच्चों क्या बना, H two N two O six बनी गई है। अब आप वाटर मॉलिक्यूल्स को देख सकते हो बच्चों, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन बाहर गया, क्या बचा एन टू ओ फाइव बचा। तो एन टू ओ फाइव बचा है, जरा बेटा चेक करके बताओ यहाँ पे एन टू ओ फाइव के अंदर आपका जो ऑक्सीडेशन नंबर होगा वो कितना होगा नाइट्रोजन का। तो यहाँ बच्चों आप निकाल पाओगे कि बेटा ऑक्सीजन के लिए कितना होगा आपका माइनस टेन डिफाइन हो जाएगा, माइनस टेन बच्चों इधर जाएगा तो प्लस टेन हो जाएगा, डिवाइड बाई अपन टू करेंगे तो plus five is the answer. तो डेफिनेटली बच्चों हमारा ये करेक्ट आंसर है। क्लियर है, कोई भी चेंज ऑक्सीडेशन नंबर में नहीं हुआ है। अब बच्चों एक क्वेश्चन और यहाँ पे थोड़ा सा पूछ देते हैं कि भाई अगर यहाँ पे हीट करते हैं 450 डिग्री सेल्सियस पे तो बच्चों यहाँ पे आंसर बच्चों क्या बनता है, एन टू ओ फाइव बच्चों कन्वर्ट होता है two moles of N O two gas के अंदर, है ना। एन टू गैस कलरलेस के आप यहाँ पे बिल्कुल डेफिनेटली कलर मिलेगा गैस के लिए, और बच्चों यहाँ पे फ्यूम्स मिलते हैं और ऑक्सीजन गैस आपकी इवॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो जहाँ पे हम बोल सकते हैं कि बच्चों यहाँ पे एच एन ओ थ्री प्रेजेंट है या फिर एन टू ओ फाइव की प्रेजेंस है। क्लियर है। इसके बाद बच्चों कुछ क्वेश्चन हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों मैंने यहाँ पे आपको दिया है, H three P O four को बच्चों हीट किया है तो ए का फॉर्मेशन, ए को हीट किया तो बी का फॉर्मेशन, बी को हीट किया तो सी का फॉर्मेशन। आपके सामने बच्चों फर्स्ट कंपाउंड, सेकेंड कंपाउंड और थर्ड कंपाउंड आपको दे रखा है। अपन को पहचानना है कि ए बी सी में से कौन सा होगा। तो विदाउट ऑक्सीडेशन नंबर देखो हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, बहुत ही आसान सा तरीका है। क्या कि बच्चों जब H three P O four की हम बात करते हैं तो जब इसको हम हीट करेंगे तो हीट करने पे बेटा चेक करके देखो यहाँ पे कितने वाटर मॉलिक्यूल्स आपको दिख रहे हैं। देखो बच्चों यहाँ पे थ्री हाइड्रोजन यहाँ पे है, फोर ऑक्सीजन यहाँ पे है। मतलब बच्चों H three P O four बच्चों ऐसा नहीं है कि एक ही मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है आपके बीकर के अंदर, ये बच्चों आपके एक से अधिक आपके वाटर आपके जो मॉलिक्यूल्स हैं H three P O four के इस एसिड के बच्चों प्रेजेंट होंगे, इस oxyacids के। बात समझ में आ रही है? मतलब मैक्सिमम आपके वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे। जब बच्चों इसको हम हीट करेंगे तो हीट करने पे बेटा वाटर मॉलिक्यूल्स आपके रिलीज होंगे। अब क्वेश्चन क्या है, अब बात समझो कि ए क्या बनेगा, बी क्या बनेगा, सी क्या बनेगा। तो डेफिनेटली बच्चों आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि सी आपका जो बनेगा वो सी जो, जो भी कंपाउंड बनेगा उसके पास वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बच्चों सारे के सारे वाटर मॉलिक्यूल्स बी और सी के पास ही फिनिश हो जाएंगे। तो बी के पास वाटर मॉलिक्यूल्स बचेगा नहीं, तो मतलब P two O five is the correct answer for the C. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अपन ने एक तो पहचान लिया है सी के लिए बच्चों क्या होगा, P two O five definitely होगा। देखो कितना आसान तरीका है। अब हम बी की बात करेंगे तो बी पे क्या होना चाहिए, तो सोचो जरा बी पे क्या होगा। कहीं ना कहीं ए के कंपेयर में बी के पास वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों कैसे होंगे, लेस, ए के पास वाटर मॉलिक्यूल्स कैसे होंगे, अधिक, मतलब वाटर मॉलिक्यूल्स मोर होंगे। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। अब यहाँ पे ये जो गिवन कंपाउंड है बी, तो बी में आपका कौन सा होगा, तो आप यहाँ चेक करो कि यहाँ पे दे रखा आपका एच पी ओ थ्री है ना, यहाँ पे आपका वन हाइड्रोजन है, यहाँ पे कितना ऑक्सीजन है बच्चों, थ्री ऑक्सीजन है। इसमें चेक करो जरा, इसमें आपके फोर हाइड्रोजन है और आपके सेवन ऑक्सीजन है। ठीक है, क्लियर है। इसका मतलब ए में ए के पास बच्चों कौन होगा, ए के पास जो आंसर होगा वो आपका आंसर कौन सा होना चाहिए, सेकंड आंसर। क्यों? सेकंड के पास वाटर मॉलिक्यूल्स अधिक आ रहे हैं, तो ए के पास बच्चों कौन सा कंपाउंड बनेगा, H four P two O seven. Easy है, इस तरीके से आप समझ सकते हो वाटर मॉलिक्यूल्स के रिमूवल को लेके। और जब बी पे चलेंगे तो बी के पास डेफिनेटली बच्चों आपका एच पी ओ थ्री हो जाएगा, मतलब एच पी ओ थ्री बच्चों जो होगा वो आपके बी को रिप्रेजेंट करेगा फर्स्ट, और पी टू ओ फाइव बच्चों डेफिनेटली आपकी सी के लिए होगा। तो आप वाटर मॉलिक्यूल्स के लेवल से आप इस तरीके से समझ सकते हो, जहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स सबसे कम होंगे तो बच्चों डेफिनेटली आपका लास्ट का ही प्रोडक्ट होगा ना वो। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। तो इस तरीके से अगर आप सॉल्व करोगे तो क्वेश्चंस आप बहुत जल्दी एग्जामिनेशन में सॉल्व कर सकते हो कम टाइम में। ठीक है, हालांकि बच्चे ऐसे क्वेश्चन छोड़ देते हैं और सोचते हैं कि यहाँ पे कौन सा आंसर बनेगा, तो आप इस तरीके से सॉल्व कर लोगे तो आपके लिए काफ़ी क्वेश्चन बोनस बन जाएगा। क्लियर है बच्चों? ओके, अब इसके बाद बात हम करेंगे नेक्स्ट बेटा क्वेश्चन दे रखा है। क्वेश्चन देखो, H three B O three को मैंने हीट किया तो ए का फॉर्मेशन, ए को हीट किया तो बी का फॉर्मेशन, बी को हीट किया तो सी का फॉर्मेशन। यहाँ पे बच्चों आपका तीन कंपाउंड दे रखे हैं, H four B two O seven, next is H B O two दे रखा है, next is B two O three दे रखा है।
कौन सा आंसर होगा? तो सी आंसर तो अपन को दिख रहा है कि भाई जहाँ पे आपका वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं होना चाहिए, भाई यहाँ भी हाइड्रोजन है ऑक्सीजन है, यहाँ भी हाइड्रोजन है ऑक्सीजन है, इसके पास देखो बच्चों हाइड्रोजन नहीं है, जब हाइड्रोजन नहीं है तो वाटर मॉलिक्यूल्स की बात फिनिश हो जाएगी ना, तो डेफिनेटली आपका सी आंसर यही होगा, मतलब थर्ड कंपाउंड सी के लिए हो जाएगा। आप देखते ही टिक कर सकते हो। बात समझ में आई क्या? आप देखो इसमें ए और बी की जब बात करेंगे तो आप देखो यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हो क्या बच्चों, यहाँ पे आप देखोगे तो डेफिनेटली बच्चों यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स डेफिनेटली आपको मैक्सिमम दिख रहे हैं और यहाँ वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों आपके मिनिमम दिख रहे हैं। बात समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। अब यहाँ से क्या फॉर्म होगा, ए और बी में क्या फॉर्म होगा बताओ ज़रा। इसमें ए और बी में क्या फॉर्म होगा, तो आपका जो ए होगा वो आपके फर्स्ट के लिए जाएगा, यहाँ वाटर मॉलिक्यूल्स मैक्सिमम बन रहे हैं, ठीक है। बी के लिए बात करेंगे तो आपका एच पी ओ टू हो जाएगा, क्लियर है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। हम लोग बात करें यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है H four S A O four, यहाँ बच्चों हीट किया ए का फॉर्मेशन, ए को हीट किया बी का फॉर्मेशन, बी को हीट किया सी का फॉर्मेशन। तो ए बी सी क्या होंगे बच्चों, हमारे पास थ्री कंपाउंड्स इस तरीके से मैंने दिए बेटा फर्स्ट सेकंड थर्ड के अंदर। तो आप देखो बच्चों यहाँ पे जब इसको हम हीट कर रहे हैं तो सबसे पहले देखो बच्चों सी क्या होगा, तो सी बच्चों पहचानने में बहुत आसानी हो रही है कि बच्चों इसके पास हाइड्रोजन नहीं है, तो सी ऑप्शन जो होगा बच्चों वो आपके सेकंड कंपाउंड के रिप्रेजेंट करेगा। अच्छा ए और बी देखो कितना आसान बनना है। अब ए और बी में बच्चों क्या होगा, तो देखो इसके पास दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे थ्री ऑक्सीजन है, यहाँ चेक करो बच्चों सिक्स हाइड्रोजन है, सेवन ऑक्सीजन है, मतलब कहाँ वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों आपका मैक्सिमम होगा, तो यहाँ वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों कैसे होंगे मैक्सिमम। इसका मतलब कि ए के पास बच्चों चला जाएगा आपका थर्ड कंपाउंड और बी के पास बच्चों बचेगा सिर्फ आपका फर्स्ट कंपाउंड। जो कितना आसान है, इस तरीके से आप क्वेश्चन को बहुत ही ईजिली सॉल्व कर पाओगे। अब बच्चों हम लोग चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे। कॉन्सेप्ट है बच्चों कि जब आपका oxidation number given oxy acids की बात कर रहे हैं, जहाँ पे लिखा है हैविंग ऑक्सीडेशन नंबर, मतलब कहीं ना कहीं बच्चों लेस है किससे, मैक्सिमम oxidation state से। तो मैक्सिमम हम बेटा बात कर रहे हैं oxyacids की, तो oxyacids के अंदर हम बात कर रहे हैं तो बच्चों यहाँ पे एक ऐसा oxyacids जिसका ऑक्सीडेशन नंबर आपके मैक्सिमम oxidation नंबर से लेस है, मतलब बच्चों अस एसिड की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उस केस में जब बच्चे इसको हम हीट करेंगे तो हीट करने पे आपको क्या आपको इजी ट्रिक फॉलो करना चाहिए, तो इजी ट्रिक बच्चों हम लोग फॉलो करेंगे। oxyacids बेटा जब आपका यहाँ पे अस एसिड को रिप्रेजेंट करेगा, जहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों आपके मैक्सिमम oxidation नंबर से लेस होगी, ऐसा कंपाउंड ऐसा oxyacids, तो उसके अंदर बच्चों बनेंगे आपके टू प्रोडक्ट, तो मतलब बच्चों आपके डिसप्रोपोर्शनेशन को रिप्रेजेंट करेगा, राइट। तो बेटा यहाँ पे दो प्रोडक्ट कौन कौन से बनेंगे, मैंने लिखा है बच्चों इजी करने के लिए कि जस्ट हायर oxidation state एक एसिड फॉर्म, मतलब बच्चों आपको जो ऑक्सीडेशन नंबर का कंपाउंड आपको दे रखा होगा oxyacids, उससे एक अधिक, आप ऐसे बोल सकते हो, मतलब उससे एक अधिक या उससे ऊपर का जो आपका एक एसिड है बेटा उसका फॉर्मेशन होगा एक कंपाउंड, और दूसरे कंपाउंड बच्चों फॉर्म होगा कि जो आपको ऑक्सीडेशन नंबर दे रखा है, जैसे बच्चों मैं बोलूँ कि यहाँ पे सपोज किसी का फोर दे रखा है या आपका एस एसिड है, तो इसके आप ऊपर जाओगे तो बच्चों सपोज प्लस सिक्स सपोज आपका आ रहा है, नीचे आओगे तो बच्चों एक लोअर ऑक्सीडेशन नंबर को रिप्रेजेंट करेगा, इट मे बी थ्री, हाँ plus two, zero, minus one, कुछ भी आपका हो सकता है। तो ये डेफिनेटली बच्चों यहाँ पे एक ऑक्सीडेशन को सपोर्ट करेगा, एक, एक आपके रिडक्शन को सपोर्ट करेगा। बट बच्चों डिसप्रोपोर्शनेशन के अंदर बच्चों फॉलो किया जाता है एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर कॉन्सेप्ट का रूल्स बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए कि भाई जितना आपको रिएक्टेंट की साइड में सेंट्रल एलिमेंट का ऑक्सीडेशन नंबर है उतना ही ऑक्सीडेशन नंबर, क्योंकि बच्चों यहाँ पे दो प्रोडक्ट बन रहे हैं, तो दो प्रोडक्ट जब बन रहे हैं तो हाँ बच्चों हम लोग एवरेज निकालेंगे कि भाई पी एच थ्री के अंदर बच्चों फास्फोरस ऑक्सीडेशन नंबर या H three P O four के अंदर phosphorus oxidation number divide by two करेंगे, तो यहाँ पे जो वैल्यू निकल के आएगी वो वैल्यू बच्चों यहाँ पे सेटिस्फाइड करनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। क्या मेरी बात समझ में आई? तो बच्चों आंसर आपका डेफिनेटली करेक्ट होगा। तो देखो चलते हैं बच्चों, पहला क्वेश्चन है H three P O three, इसको मैंने हीट किया तो बच्चों देखो यहाँ पे आपका जो फॉस्फोरस है उसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, है ना। तो H three P O four जो आपको दे रखा है, यहाँ बच्चों ऑक्सीडेशन नंबर आता है बच्चों प्लस थ्री। अब प्लस थ्री आपको दिख रहा है तो कहीं ना कहीं बच्चों जो फॉस्फोरस है बेटा वो आपकी नाइट्रोजन फैमिली से बिलोंग करता है एलिमेंट है। तो जहाँ बच्चों मैक्सिमम ऑक्सीडेशन में प्लस फाइव होती है, तो भाई कहीं ना कहीं आपका यहाँ पे मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर से कम को रिप्रेजेंट करने वाला आपका ये कॉन्सेप्ट काम कर रहा है। तो बच्चों यहाँ पे दो मिलेंगे प्रोडक्ट। तो जैसे मैंने बताया था बच्चों फॉस्फोरस वाले केस में अगर लोअर ऑक्सीडेशन नंबर आप जा रहे हो तो बच्चों ये कहाँ से मिलता है, पी एच थ्री फॉस्फिन मिलेगा। ये आपका माइनस वन, यहाँ पे आपको माइनस थ्री को रिप्रेजेंट करेगा, sorry this is minus three. और यहाँ पे H three P O four की बात करेंगे हाँ, तो यहाँ पे भी आप ऑक्सीडेशन में निकाल सकते हो बच्चों, हाईएस्ट ऑक्सीडेशन में निकल के आ जाएगा, राइट। कितना आएगा आप चेक कर सकते हो, फोर इंटू यहाँ पे आपका माइनस, माइनस टू एट हो जाएगा, यहाँ पे एक्स होगा, इक्वेशन मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो। तो मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो, तो एक आपका ऑक्सीडेशन से बनेगा जो बना है H three P O four, एक बनेगा आपका रिडक्शन प्रोसेस है जो बना है पी एच थ्री। इसी तरीके से बच्चों H two H three P O two पे आते हैं, तो H three P O two के अंदर आपका जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो कहीं ना कहीं बच्चों देखो H three P O four O three से तो कम ही है ना, यहाँ पे ऑक्सीजन में एक ऑक्सीजन आपका और कम हो गया, तो यहाँ भी आपका बेटा क्या होगा, डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होगा।
एक आंसर पी एस थ्री बनेगा, ये आपका रिडक्शन से बनेगा, माइनस थ्री को डिपेंड करेगा, एक बनेगा आपका answer H three P O four, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका कॉन्सेप्ट है। तो अगर आपका हायर ऑक्सीडेशन नंबर वाला होगा तो वहाँ पे मैंने क्वेश्चंस कराए हैं, वहाँ पे आपको डिहाइड्रेशन डायरेक्ट करा देना है। और अगर आपको अस एसिड के कंपाउंड्स मिलते हैं, लोअर oxidation कंपाउंड मिलते हैं मैक्सिमम से, तो उस केस में एक बनेगा आपका एक एसिड जस्ट हायर वाला, ए और एक बनेगा आपका प्रोडक्ट लोअर oxidation state का। नेक्स्ट देखेंगे बच्चों यहाँ पे, नेक्स्ट आपका कंपाउंड बच्चों oxy acid H C L O. यहाँ पे ऑक्सीडेशन बच्चों आपका प्लस वन आएगा, इसको हीट करेंगे तो बच्चों यहाँ पे आपका डिसप्रपोर्शनेशन बेटा डेफिनेटली होगा। तो बच्चों एक आंसर बेटा आपका देखो सी एल माइनस वन में जा रहा है, डेफिनेटली आपका यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है एच सी एल का फॉर्मेशन। और एच सी एल ओ थ्री की बच्चों बात करेंगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं बच्चों इसका ऑक्सीजन नंबर कितना आएगा, तो बच्चों देखेंगे आपका थ्री इंटू माइनस टू आपका माइनस सिक्स होगा, ठीक है, उधर जाएगा बेटा प्लस सिक्स, ठीक है। और एच सी एल ओ थ्री जब बेटा इसको हम डिसोशिएट करते हैं तो क्या मिलता है, ये आपको मिलता है ना C L O three minus one मिलता है, है ना। तो ऑप्शन कितना हो जाएगा आपका three into minus two minus six, हो जाएगा plus six, plus six minus one कर देंगे तो plus five is the answer. तो कहीं ना कहीं बच्चों जब प्लस वन से प्लस फाइव जाएगा तो ऑक्सीडेशन होगा। तो देखो डिस्प्रोपोर्शन हुआ कि नहीं हुआ, एक बच्चों एच सी एल ओ थ्री का फॉर्मेशन आपका ऑक्सीडेशन से, और जब बेटा आपका रिडक्शन हुआ तो एच सी एल का फॉर्मेशन। इसी तरीके से बच्चों हम एच सी एल ओ टू की बात करते हैं तो ये भी बच्चों आपका प्लस थ्री oxidation नंबर है, ये भी लोअर के अंदर बच्चों आ रहा है। इसको हीट करेंगे तो बच्चों एक एच सी एल, ये आपका बेटा रिडक्शन से बनेगा माइनस वन, एक बच्चों बनेगा आपका H C L O three, both are important. तो बच्चों यहाँ पे आपका होगा प्लस फाइव, दोनों ही बच्चों इंपॉर्टेंट हैं कम रिएक्शंस आपके। नेक्स्ट बच्चों एच सी एल ओ थ्री की बात करते हैं तो बच्चों यहाँ पे एक एच सी एल का फॉर्मेशन होगा, एक एच सी एल ओ फोर का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। क्लियर है कॉन्सेप्ट? ओके, यहाँ बच्चों oxidation नंबर कितना आएगा, ये आपका प्लस सेवन आ जाएगा, और यहाँ बच्चों माइनस वन। जब एच सी एल बनेगा तो बेटा प्लस फाइव से क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, वैल्यू डिक्रीज हो रही है। और जब एच एल ओ फोर पर जाएंगे तो कहीं ना कहीं प्लस फाइव से प्लस सेवन जा रहा है तो आपका ऑक्सीडेशन हो रहा है, वैल्यू इंक्रीज कर रही है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आपको ध्यान देना है कि एच सी एल ओ और एच सी एल ओ टू में बच्चों यहाँ पे इतना ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता है, इतना एनर्जी इसको काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स को नहीं मिल पाती है जो आपका एच सी एल ओ फोर में पहुँच जाए। ये एच सी एल ओ थ्री पर जाके बच्चों स्टॉप हो जाता है। लेकिन एच सी एल ओ थ्री को अगर मैं हीट करता हूँ तो ये बच्चों definitely H C L O four पर आराम से आपका पहुँच जाता है ऑक्सीडेशन में, लेकिन एच सी एल बच्चों आपका रिडक्शन में तीनों ही प्रोसेस के अंदर मिल रहा है। क्लियर है। इसके बाद देखो बच्चों एच एन ओ टू पे हम आते हैं। जब इसको बच्चों हीट करेंगे तो यहाँ से एच एन ओ थ्री बच्चों आपका मिला है ऑक्सीडेशन प्रोसेस से, एक बच्चों मिला है एन ओ, ठीक है। क्लियर है, बात यहाँ पे समझ में आ गई। अब यहाँ से जो एन ओ की बात करेंगे तो बच्चों नाइट्रोजन oxidation में कितना आता है, प्लस टू आता है, ठीक है। ये आपका रिडक्शन से बनना है, वो आपके ऑक्सीडेशन से।
क्लियर है? ओके, इसके बाद देखेंगे बच्चों H two C two O four, तो H two C two oxalic acid बच्चों इसको हीट करेंगे तो यहाँ से कार्बोनिक एसिड मिलेगा, एक मिलेगा बच्चों सी ओ। सी ओ की जब बात करते हैं बेटा कार्बन का ऑक्सीडेशन में यहाँ पे कितना होता है प्लस टू, ये बच्चों आपको रिडक्शन से मिला है, ये आपको ऑक्सीडेशन से मिलेगा, है ना, प्लस फोर के साथ। नेक्स्ट देखो बच्चों H two S O three important है, H two S O three को बच्चों हीट करते हैं तो बेटा यहाँ पे एक सल्फर मिलता है आपका रिडक्शन से जीरो ऑक्सीडेशन नंबर, और एच टू एस ओ फोर बच्चों मिलेगा एक एसिड बेटा प्लस सिक्स के साथ, ठीक है। तो एक आपका ऑक्सीडेशन एक आपका रिडक्शन, लेकिन यहाँ तो ऑक्सीडेशन में प्लस फोर होगा। लेकिन इसका एक मेथड मैंने और आपको डिस्कस किया था कि बेटा सल्फर के जब oxyacids होते हैं तो उस केस में आप क्या करना है, आपको डी आपको क्या करना है, सबसे पहले बच्चों क्या करना है, आपको कंडेंसेशन कर देना है, ठीक है, डिहाइड्रेशन कर देना है। तो उसी का मतलब क्या है कि यहाँ बच्चों सबसे पहले इसका आप ट्वाइस कर दो, ट्वाइस का मतलब क्या होगा बच्चों, आपका हो जाएगा S four H two O six हो जाएगा, हीट करोगे तो मिलेगा वाटर मॉलिक्यूल्स और आपका H two S two O five आपको मिलेगा। ये मैंने कंपाउंड बच्चों डिस्कस किया था। अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस आपको क्वेश्चन आपको आंसर्स को चूज करना है। अगर आपका आंसर इसके अकॉर्डिंग बजट देखा तो इसको आपको सिलेक्ट करना है, अगर ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग दे रखा है तो इसको आपको सिलेक्ट करना है। बट अगर अगर जेईई एडवांस की बात करेंगे दोनों ऑप्शन दे रखे हैं तो दोनों को आपको टिक करना पड़ेगा। क्लियर है? ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन इस तरीके से आपके बनते हैं। एक क्वेश्चन और है बच्चों, जैसे आपका एच टू ओ टू को बच्चों में हीट करते हैं तो बेटा यहाँ पे आप देख सकते हो एच टू ओ टू के अंदर जो आपका ऑक्सीडेशन नंबर है, जो आपका ऑक्सीडेशन नंबर है आपके यहाँ पे ऑक्सीजन का, वो कितना है, वो आपका माइनस वन होता है, ठीक है। यहाँ बच्चों चेक करोगे वाटर में तो आपका माइनस टू होगा, ओ टू में चेक करोगे तो जीरो होगा। बेटा माइनस वन से माइनस टू जा रहा है आपका रिडक्शन होगा, माइनस वन से जीरो जा रहा है मतलब ऑक्सीडेशन होगा। तो यहाँ भी आपका डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होता है, जहाँ बच्चों आपका एच टू और वाटर आपके वाटर मॉलिक्यूल्स और ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है हाफ मोल्स। नेक्स्ट क्या है आपका C U two C L two को हीट करेंगे तो यहाँ से बच्चों मिलेगा C U C L two, यहाँ पे बेटा कॉपर, कॉपर का देखो बच्चों जीरो होगा, यहाँ बच्चों कितना होगा प्लस टू, समझ में आ रहा है। तो एक बच्चों ऑक्सीडेशन से होगा और एक आपका रिडक्शन से आंसर बनेगा। क्लियर हो गया है? Okay, C U two C L two हम देख सकते हो बच्चों यहाँ पे कितना होगा two into minus one for the chlorine, तो ये माइनस टू का हो जाएगा तो plus two, plus two divide by two मतलब आपका प्लस वन। जब प्लस वन से प्लस टू जाएगा तो ऑक्सीडेशन, और बेटा प्लस वन से जीरो जा रहा है तो आपका रिडक्शन। तो ये भी आपका डिसप्रोपोर्शनेशन को सपोर्ट करता है जो प्रीवियस क्वेश्चन के अंदर एग्जामिनेशन में आपके डिस्कस किए गए हैं। यहाँ पे आप बेटा एक ईजी मेथड में लिखने वाला हूँ। देखो थ्री पुलिस एक चोर, दोनों नालायक करें जोर से शोर। इसमें देखो एक स्टेटमेंट क्या है उसको समझना जरूरी है। इसमें थ्री का मतलब बच्चों लिखा है, थ्री का मतलब समझना बच्चों माइनस थ्री, थ्री का मतलब अपन को क्या समझना है, थ्री का मतलब बच्चों आपको यहाँ पे समझना है माइनस थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे जब बेटा आपका जब लिखा है पुलिस, पुलिस का मतलब आपका फॉस्फोरस, तो फॉस्फोरस वाले जो केस मैंने बताए थे बच्चों वहाँ पे आपका फॉस्फीन जो आ रहा था वो माइनस थ्री को रिप्रेजेंट कर रहा था, याद रखना पड़ेगा, ठीक है। एक, एक का मतलब बच्चों आपका माइनस वन, माइनस वन वाला केस बच्चों बेटा चोर का मतलब बेटा यहाँ पे क्लोरीन से है। जब बेटा क्लोरीन आ रहा था तो बच्चों एच एल फॉर्म हो जाए, H L H L H L हर जगह, तो आपको माइनस वन का फॉर्मेशन कर रहा था। फॉस्फोरस वाला केस बच्चों P H three minus three को रिप्रेजेंट कर रहा था। एक का मतलब माइनस वन, ठीक है। चोर का मतलब बेटा क्लोरीन, क्लोरीन बच्चों एच का फॉर्मेशन करता है, ठीक है, आपको रिडक्शन के अंदर। दोनों का मतलब बच्चों क्या है, प्लस टू, दोनों का मतलब क्या होगा, प्लस टू। और नलाइक का मतलब बच्चों क्या होगा, नाइट्रोजन। तो जब बेटे नाइट्रोजन की बात करते हैं तो हाँ बच्चों आपका प्लस टू रिप्रेजेंट होता है, है ना, रिडक्शन के अंदर डिस्कस किया है मैंने, ओके। इसके बाद बच्चों देखेंगे इसे एनओ का फॉर्मेशन हुआ था, अगर आपको याद होगा, बिल्कुल एनओ का फॉर्मेशन होता है, एनओ बेटा नाइट्रोजन का आपका प्लस टू आता है, ठीक है। इसके बाद बच्चों आप देखोगे तो करें का मतलब बच्चों का कार्बन, तो कार्बन वाला केस हो चाहे बच्चों आपका नाइट्रोजन वाला केस हो, तो दोनों के मतलब बेटा प्लस टू। चाहे बेटा आपका नाइट्रोजन होगा तो एनओ का फॉर्मेशन करेगा प्लस टू के साथ आपका रिडक्शन प्रोसेस में, और बच्चों कार्बन होगा तो वो भी प्लस टू करता है, मतलब सी ओ, सी ओ का मतलब बेटा कार्बन का ऑक्सीडेशन में कितना होता है, प्लस टू होता है। बात समझ में आ गई। अब जोर का मतलब बच्चों क्या होगा, जीरो से, और सोर का मतलब बेटा सल्फर, सल्फर होगा तो बच्चों आपका जीरो ऑक्सीडेशन नंबर को शो करेगा आपके रिडक्शन के अंदर, क्लियर है। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे heating effect of oxyacids finish हो गया है। अब बच्चों आपका जो नेक्स्ट लेक्चर हम लोग स्टार्ट करेंगे वहाँ बच्चों हम लोग पढ़ेंगे ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग एजेंट। तो ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट के जो रिएक्शंस हैं ना, उसको काफ़ी हम डेप्थ में पढ़ने वाले हैं, वहाँ पे कितनी आपकी एनर्जी पार्टिसिपेट करते हैं, ये बड़ा जो कॉन्सेप्ट है ये आपके जो, जो डिफरेंट एग्जामिनेशन है उसके अंदर बिल्कुल आपके यूजफुल होंगे। ओके, ठीक है, thank you, thanks for watching.